आपका स्वागत hologRET से बात करने जारहें जो मध्य नापपूर से अपनी उम्मेदवारी का दावा पेश कर रहे हैं से बाध करने जार बंति का नोसमें आ पका स्वागत हैसागत पर सरे हैं कि आप इसके भी कार्भॉरेशन इलक्षन संगे के भूमी में जीत चुके तो इस बार क्या चैलेंज लग रहे हैं आपको सबसे बेड़े तो वो संगे की भूमी तो ही वो रहते के राज़े शत्रमदी शिवाजी महलाज के भूमी है बुधि सथो अपरंपुछरप प्रभाप सावमेट करजी की भूमी है संतरता अचितिद बापा की भूमी है और चुनाव नहीं के बाध में मुझे 2017 में एज़वुल का पर्पूर्टर मुझे वहां पर चुन कर दिया था जी हमेशा ही मद्यनापपूर कॉंग्रेस का गड़ माना जाता था पिछले दस सालों से वहां पर बीजेपी की राज कायम हो चुका है तो क्या कमिया रहे थी जो बीजेपी की हाथ में मद्यनापपूर चले गए आपने जो शर्प्त को प्रवध कि वहां पर बीजेपी का राज है बीजेबी का राज नहोते हुए वहाँ पर जो है जन्ता को इनके उपर में नाज रहना चाहिए तक अइसा कही पर भी कुछ है नहीं और रही बार तो दस साल से जो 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 जीते लेकिन जीतने के बाद में एक प्रकार सिन की जो चवी है जो मोनी बाबा बनकर वो उपरे कि उस वर जन्ता का ये कहना है कि इनोंने आज तक जोभी गानाः कुछी जो सुवाल होंगी गाने अजमास्च्य होँगी कुष्ट जो है इंव विधनम में उन्होंने प्रश्णाम अपरो पस्तित कैया जी उन्होंने खुद के सरकार के वियोद्धे में भी ंगार तो प्रद्वाराज पिछले कुछ दिनों में एक टिकेट मिलने बटवारे के पहले ऐसे बाते हो रहे थी कि वहां कोई हल्वा समाज का कैंडिडेट देना चाहिए कि वहां हल्वा और मुस्लिम समाज का एक थोड़ा सा तक्का जादा है और विकास कुम्भारेजे भी एक हल्वा समाज से आते हैं तो इसका कुछ असर आप पे वने माला ऐसा हुकता है यहां पर अच्छे नेताओ उन्हें चुनकर जो है चार चार पाजबाद वार पेज़ा होगा है तो इसलिए यहां पर जाती हैकर जन्त्यावीक जनता कंग तो और झांगर्णय नगरिऑ मेशने कमने जी हां आपके आपने कहा कि जैसे को विलास मुत्यमार जी की बात किये कुछ दिन इन्होंने कई सालों से यहां नाखपूर को संभाला है उन्होंने तो ऐसा क्या हुआ जो उनके हां से बेस अप्ता चलेगी अब जो हेविवेट नेता जो मद्धनाखपूर में रहे थे उनका के अशखी संभी अफें नहीं को जुटे आशोजन देके उनकों कभी बर्गलाया है और यही है कि जूटे आशोजन देके यह लोग सथा भी बैटे सथा के बड़ी पर यह लोग आसीम हुए लेकिन उसके बाद में आज देश में किस प्रकार का महुल है व्यापरियों में क कि जानों कि इस प्रकर का माहुल है, इस सारी चीजह जन्ता के सामने हैं, और आने वाल एकिष तारीक को, जन्ता इनकोन जगह इनिची तुरुपे भी दिखाने वाली है. कि लगता है मद्य नाकपूर का development के बार में किया होगे पिछले 10 साल में क्या हुआ है और किस चीज की जरोत लगती है आपको i determinant डिफ डिया ने विखास लेकिन जिनके नाम में विखास है लेकिन नाम में विखास नहीं इसी मद्दे नाकबूर की जनता ने निरने तो लिया है कि वो बदलाओ याने वाले की इस तारीकों करने वाली है और डिवल्लेप्मेंट की अगर बात कही जा है तो सिर्फ एक विल्डिंग में अगर समझ लीजे तीन सो करोटर पे खर्चा कर कमिशन सिर्फ लोगों से एटना उसके लिए बिल्डिंग बनाना जैसां मेओ की अंगर बात अगर किया जाए कि बोत बड़ा अस्पताल हमारे मद्देनाक मुशेत्र में मेओ का स्पताल सरकारी अस्पताल है उनको बाहर ब्राविट अस्पताल में वहां पर जाकर उनको इलाज वहां पर करना पड़ रहा है पर बाहर आपध देख स्पताल में आज भी नाज equivalent भी स्पताल मेञाए मेरे ने क्रीवाश के लिए पर अभाहर करा है और बाहर है विकास मुल्बूत सु विदा के ओपर में इस प्रकार से होना चाहिए कि जो बुजूर्ग मैला है बुजूर्ग मैलाओं को संजे गंदी दिरादा नुन्नाग यूजना के पैसे उनकी खाते में आ रहे हैं श्रावन पार उद्द पकार यूजना के पैसे उनकी खाते में आ उसी प्रकार से अनेक ऐसी योजना है, जो जनता तक पोच्छती नहीं, वो जनता तक योजना है, यह एक जन्मानिय जो भी विदायक बने, वो विदायक ने पोचाना चाहिए, तो वो मुल्बूत जो विकास हो लेका, वो विकास की असली परिवाशा रहती है, ऐसा मुझे ल कि छीज पर आपका जादे दिखान रहेंगा, और क्या मुधों के लेकर आप ये एलेक्शन लट रहें? पूर्थी उन्हों नास तक की इनी इसलिए मैं ये सोचता हो कि मैं भूलूगा निमा करके दिखाऊंगा और करने के बाद में आने वाले उसके बाद के पात साल में जनता खुद दिर रहे लेगी कि मंटी ने जो कहा था उसने करके दिखाए जी हाँ आप पिछले कुछ दिनो से प्रचार में गुति हुए और किया लगता है कितना प्रतिसाथ मिर रहा है लोको के आपको प्रतिसाथ अगर दिखा जाए तो किसी भी इंगली में अज मंद्यनाखपूरिके अगर गया तो आज मंद्यनाखपूर हमारे एक फुल मिलाकर अश्यार हजार मकान आते हैं तक फिर चार बुज़ से लेकर तर रात के नौ बज़ था इसम घरंतर आठ तारीश से लेकर तो कल तारीक अठरा तक मैंने पद्यातर अन्हकुरत करते हुए दोड़ आतरा की और आपने आप तब भी एक हवर हो की आपने देखा हुआ भी है कि हजारों की तादाद में जंता सव्ह प्राइबाट्र में जिए असे पिजिन में अगाने एक प्रकार से जो है उनका ये जाना था किस harbor आप रजाने के बदमें दुलिधरा जी हमें कुछ चर्चाय में आरे ती र services अप्र एक secular करते हैं तो तो दैरें गश्ते हैं जाते हैं उनके साथ मिल जाते हैं वरॉम जब खाना खाते हैं वाहेत प्रच़ान के साथम्था को इस भी जाके हर एक परिवार को अपना परीवार शनज़ते क्या सच्च है इस उत tangled आपसी जगर देखा जाय तो तो हर्थियंदा पाइटी जो है, वो अभी भी देश की मुद्दों के उपर ही चुना हो रटी है। वो सिर्फ आपके जो एक मोदी जी का चाहरा सामने लखकी वो चुना रड़ी है लेकिन मोदी जी का चाहरा सामने लखकर जो चुना व इसके पहले वी 2014 के पहले लड़ा तो जूटे अच्वा सनून है थीए थे लिगिन मैं आपके मांद्यम से जनता से कहना चाहता हूँ कि य लिए परिवार में आज शम्पूर्नापकुर्ध मेरे परिवार में सबुआ है तो यह हमारा एक परिवार है आज घरिवभी तका रहे या मिडल क्लास तपका रहे या बहुत उचा तपका रहे यह हर तपके को साथ में लेकर एक पिधायक ने चलना चाहिए इसी मेरी सोच है इसलिए पध्यातरा करते वक अगर भूक अगर लगी तो दो निर्वाले अगर खाना है तो क्योंगी समय था नी समय एक दस बारा दिन क या मद्देनागपूर में डिफरेंस दे रहेगा कि जहाजा मनें पध्यात्रा की तो इक अलग प्रकार का जो इस बार प्रकार का एक एक एक्सपरेशन जो लोगों के चेहरे के उपर में थे इन्हें वो चेहरा ही मुझे दिखाचा था कि मैं जो है कि मंटी हमारी जीत जो ह दिखाज पर हम तीसबर के उपर में हम यहां पर विफेंदेनागफूर स में हमारा चुनाओ जीतने वाले और चुनाओ डगे के चोट में जीतने आता है का आटनि जीतने आते हैं आगरी सवाल नाकपूर की क्या स्थित्य लगती आपको छे सीटों में कितनी नाकपूर से चे की छे स्रिते हम लोग आज कॉंगरेस पाइटी एक तरफ आज जीतने वाली है जाहे देवेदर फटनोरीज जी के विरूद में अशी जी देशूक यह भी जो हजारों के तादाद में हजारों के वोटों से जीतने वाले सनमानी अभी काज जी ठाकरे यह पछीब नाकूर स जीतने वाले हैं हमारे निता सनमानी नितिन जी राउद यह उत्तर नाकूर से अच्छी लीट से चुनाओ जीतने वाले है उसे तरीके से पुर्वनाकूर से पुरुषत्तम जी हजारे यह अच्छी लीट से चुनाओ जीतने वाले है और दक्षिन नाकूर से रही बात तो यह भी एक तरफा यह चुनाओं यह हमारे नाकूच वसें और दक्षिनाकूच वसें निकाल लोगे जी हाँ यह ते हमारे साथ दक्षिनाकूर मद्धेनाकपूर के उमिदवार बंटी शटके जी स्टुडियो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप देख तेरे इन्बिसें न्यूस नमस्कार